नमस्कार दोस्तों मैं निखत बोल्ड स्काई में आपका स्वागत है कैंसर की बिमारी दुनिया भर में स्वास्थ से जोड़ी सबसे बड़ी चुनाती है इस बिमारी में मरीज अगर शुरुवाती समय में इलाज करवा लेता है तो उसे ठीक होने की संभावना बढ़ जाती है कैंसर की बिमारी कई तरह की होती है और इस बिमारी की शुरुवात में शरीर में कई तरह के लक्षन दिखाई देते हैं बाउल कैंसर आतों में होने वाली एक गंबीर समस्या है इस बीमारी की शुरुवात आतों की अंदरूनी परच्चे होती है और धीरे धीरे ये समस्या बढ़कर शरीर के अन्य अंगों में पहुच सकती है बाउल कैंसर या आत की कैंसर की शुरुवाती लक्षनों को समझ कर आप सही समय पर डॉक्टर की सला ले और इलाज करवाएं आत के कैंसर की शुरुवात में मरीज में दिखने वाले लक्षन थोड़े माइल्ड होते हैं लेकिन समस्य जैसी बढ़नी शुरू होती है इसके लक्षन भी बढ़ने लगते हैं तो आईए जानते हैं इस वीडियो में आत के कैंसर या बाउल कैंसर की समस्या में दिखने वाले कुछ लक्षन के बारे में आत के कैंसर के शुरुवाती लक्षन बाउल कैंसर आत के कैंसर की नाम से भी जाना जाता है ये समस्या कई कारणों से हो सकती है लोगों में आत का कैंसर होने के कुछ प्रमुक, कारण असंतुलेद और अधिक ओईली भोजन, प्रोसेस्ट फूड का अधिक मात्रा में सेवन, डायवेटीज, मुटापे की समस्या कारण हो सकती है विशेशग्यों के अनुसार, बाउल कैंसर या आत का कैंसर होने पर आपके शरीर में दिखने वाले कुछ प्रमुक लक्षन है बाउल कैंसर होने पर मल में खून आने की समस्या हो सकती है आत के कैंसर की शुरुवात होने के बाद मरीज के पेट में दर्द और क्रैम्स हो सकते है पाचन से जुड़ी परेशानिया जैसे कब्स और डाइरिया बाउल कैंसर की शुरुवात में एनिमिया की समस्या हो सकती है पिशाब करते समय दर्द और पिशाब में खून आना भी बाउल कैंसर की शुरुवाती लक्षन हो सकते है सांस लेने में तक्लीफ और सांस की कमी होना इस वीडियो में फिलाल इतना ही वीडियो को लाइक, शेर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा